बागपस से आपको बड़ी खबर बता देते हैं बड़ी खबर बागपस से जहाँ पर किसानों पर पुलिस ने किया लाथी चार्ज बता दे कि 40 दिन से डटे किसानों को पुलिस ने हटाया A-D-M ने लाठी चार्ज करने से इंकार भी किया है लाठी चार्ज में आपको बता दे कि कई बुजर्ग किसान घायल हुए है बागपस से बड़ी ख़बर किसानों पर पुलिस ने किया लाठी चार्ज 40 दिन से ढटे किसानों को पुलिस ने हटाया एरियम ने लाठी चार्ज से किया है इंकार लाठी चार्ज में कई बुजर्ग किसान घायल हुए हैं बड़ी खबर आपको बता रहे हैं और साथी साथ आपको तस्वीरे भी दिखा रहे हैं यहां पर बाटपत में टेंट लगाकर किसान जो हैं वो क्रिशी कानूर बिल का विरोध कर रहे थे और करीब 40 दिन से यहां पर बैठे हुए थे और पुलिस ने इनको लाठी चार्ज करके बार से हटाया है लाठी चार्ज में कई बुद्र किसान घायल हुए और इसी खबर प किसान थे उनको भगा जा रहा है लाठी चार्ज किया जा रहा है और क्या कुछ अभी तक जानकारी मिल पारी पहले तो यह बताईए पुरा मामला है जहां पर पुलिस ने बलका प्रियों करते हुए लाठी चार्ज किया और जो प्रिकां थे चाली उपना चला था जिए उसको भी जो रहाए जो लाठी तन्चलन कर दिया है कुदीब जिस तरीके से हम तस्वीरे देख रहे यहां पर लाठी चार्ज किया गया है तस्वीरों में यह इस पर्ष्ट देखा जा सकता है फिर एडियम साहब ने कैसे इंकार किया लाठी चार्ज से किसानों पर पुलिस से लाठी चार्ज किया चुछ पर पुलिस से लाठी चार्ज किया चुछ किसानों को पुलिस में वहां से हटा दिया है और इसे भी चॉप